Hello friends, Pragya's kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे चैनल पर राजस्थान जोधपुर के प्रसिद्ध mirchi bade की Recipe बनने वाली है। वैसे तो ये आलू से बनाए जाते हैं, बट आज हम इसे जैन बनाने वाले हैं, जो कि कच्चे केले से तैयार करेंगे। ये राजस्थान में mirchi bade आपको हर जगह मिल जाते हैं, बट जोधपुर के बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये हाफ के जी कच्चे केले लिए और इनको मीडियम आंच पर दो सीटी लेकर मैंने इनको बॉईल कर लिया और इनका छिलका हटा लिया। अब आप चाहें तो इनको मैश करें मैशर से, या फिर इस तरीके का ग्रेटर है तो इससे केलों को ग्रेट करके मसाला तैयार कर लेते हैं। ग्रेट करने से क्या होता है कि सारा मसाला एक साथ तैयार होता है, कहीं पर भी केले के बड़े पीस नहीं रहते हैं। और मैंने ये सारे ग्रेट करके तैयार कर लिए। अब इसका अपन मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाला तैयार करने के लिए मैंने कढ़ाई ली, इसके अंदर एक टीस्पून जितना ये रिफाइंड ऑयल लिया। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। ये हल्का सा तेल गर्म हो गया और हाफ टी स्पून मैंने सौंफ डाली और एक दो पिंच हींग डाल देते हैं। हींग और सौंफ दोनों ही अपने डाइजेशन के लिए अच्छी होती है। अब मैं इसके अंदर वन फोर टी स्पून ये हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और हाफ टी स्पून जितना ही मैंने यहाँ चाट मसाला लिया है, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन एट टी स्पून मैंने गरम मसाला लिया है। गैस की फ्लेम लो पे रखें और अब इस मसाले को तेल में हल्का सा सौते कर लेते हैं। ये तेल में मसाला अपन जो रोस्ट करते हैं, इसका फ्लेवर mirchi bade में बहुत ही अच्छा लगता है। अब अपन ने जो केले ग्रेट करके रखे हैं ये इसके अंदर डाल देते हैं और मसाले के साथ इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। mirchi bade में मसाला अच्छा होगा तो mirchi bade का टेस्ट दुगुना हो जाएगा। और ये मैंने मसाला इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी तक अपन ने नमक नहीं डाला है, तो मैं यहाँ पर वन टीस्पून जितना ये नमक डाल रही हूँ और खटाई के लिए मैं हाफ नींबू का जूस डाल रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे इमली का पल्प या फिर आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और ये मैंने नींबू का रस भी इसमें डाल दिया है और मैंने ये बारीक चॉप धनिया पत्ती इसमें डाल दी है। इसको भी अपन अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये अपना मसाला तो तैयार हो चुका है। अब इसको साइड में रखते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। अब अपने को मिर्ची तैयार करनी है तो mirchi bade में इस तरीके की ये मोटी-मोटी मिर्ची चाहिए। ये मिर्ची एक तो तीखी कम होती है और मोटी होने से इसमें mirchi bade के लिए मसाला अच्छे से फिल कर सकते हैं और आसानी से कर सकते हैं। तो अब इनको अपन तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले इसके अंदर जो बीज हैं वो निकालने हैं। इसके लिए मिर्ची लें और चाकू से बीच में कट लगाएँ और चाकू की सहायता से अंदर से इस तरीके से बीज निकाल लें। ये धागे से ही जुड़े हुए होते हैं, इस तरीके से आप बाहर निकाल सकते हैं इजीली। और थोड़ा बहुत भी अगर तीखापन होगा तो भी नहीं रहेगा। ये मैंने सारे बीज मिर्चियों के निकाल लिए हैं और ये मिर्ची अपनी मसाला फिल करने के लिए बिल्कुल तैयार है।
और अभी जो अपना मसाला भी ठंडा हो चुका है, इस तरीके से मैंने सिलेंडर की तरह बनाया और अपने को फर्स्ट से लेकर लास्ट तक मसाला अच्छे से फिल करना है। ये मैंने मसाला फिल कर लिया, देख सकते हैं। इसी तरीके से अपने को सारी मिर्चियों में मसाला फिल करना है और ये सारी मिर्चियाँ बिल्कुल अपनी तैयार है। अब mirchi bade के लिए बैटर तैयार कर लेते हैं। तो मैंने एक बड़ा बॉल लिया है और एक कप बेसन लिया। आप कोई भी बेसन ले सकते हैं, बारीक या मोटा। अब इसमें मसाले डाल देते हैं। मैं यहाँ पर थ्री फोर्थ टी स्पून ये मैंने नमक लिया है। वन टीस्पून में मैंने इतना बचा लिया है और वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन एट टी स्पून हल्दी पाउडर और इसके अंदर हींग डालना बहुत ज़रूरी है। बहुतों को बेसन से गैस होती है तो हींग इसमें हेल्प करती है। अब मैंने यहाँ पर ये वन फोर टी स्पून जितना चाट मसाला लिया है, इन सबको डालकर मैंने एक बार विस्कर से इसको ऐसे ही मिक्स कर लिया ड्राई। और बैटर तैयार करने के लिए मैंने अभी ये वन कप पानी लिया है नॉर्मल टेम्परेचर वाला, और विस्कर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैंने अभी ये हाफ कप पानी डाला है। आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही बैटर तैयार करें। कभी-कभी क्या होता है, कोई बेसन पानी कम सोखता है और कोई ज़्यादा सोखता है, तो आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर बैटर तैयार करें। और ये अपना लम्स फ्री एकदम बैटर तैयार हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। और बैटर तैयार करने में मेरे को हाफ कप जितना पानी लगा। अब इस बैटर को पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने रख देते हैं। पंद्रह से बीस मिनट बाद अब इसके अंदर एक इंग्रेडिएंट ऐसा डालेंगे जिससे अपने mirchi bade फूले फूले बनेंगे। ये मैंने एक दो पिंच लेमन फ्लेवर वाला इनो डाला है। अब इसके ऊपर एक टीस्पून जितना पानी डाल देते हैं ताकि इनो अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। इससे क्या होगा, अपने जो mirchi bade बनेंगे, एक तो जाली अच्छी बनेगी और फूले फूले बनेंगे और ऊपर से ये क्रिस्पी बनेंगे। मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और अब आप बैटर की कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है और ये अपना बैटर भी तैयार है और मिर्ची तो अपन ने ऑलरेडी तैयार करके रखी है। मिर्ची को बेसन में डिप करें और साइड बाय साइड मैंने ऑयल भी गरम करने रख दिया है। ऑयल एक बार चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें बेसन डाला, देख सकते हैं एकदम डालते से ही ऊपर आ रहा है, मतलब परफेक्ट है। और अपन ने अभी जो डिप करके रखी है मिर्ची वो तेल में डीप फ्राई करने के लिए डाल देते हैं। इसी तरीके से जितने एक बेच में आते हैं उतने मैं इसमें डाल देती हूँ। आप मिर्ची को बेसन के गोल से अच्छे से कोट करें ताकि ऊपर की जो आउटिंग होगी वो अच्छी आएगी, तो mirchi bade का टेस्ट अच्छा आएगा। और एक तरफ से ये सिक चुके हैं और मैंने इनको पलट दिया है। डालते समय गैस की फ्लेम हाई पे थी, उसके बाद मैंने मीडियम पे इनको डीप फ्राई किया और ये अपना एक बेस तैयार हो चुका है। इस तरीके की जाली ले और इनको निकाल ले और पाँच से सात मिनट इसको टिश्यू पेपर पर रखें या गर्मा गर्म आप इसको सर्व करें। और ये मैंने इनको प्लेटिंग किया है। आप इनको गर्मियों में खाते हैं तो दही बड़े की तरह इनको रालिश कर सकते हैं और सर्दियों में तो ऐसे ही आप हरी चटनी, इमली की चटनी या सॉस के साथ इसको एंजॉय करें। Mirchi Bada तो ऐसा स्नैक्स है, आप किसी भी मौसम में खाएं, लाजवाब लगने वाला है। और ये अपने mirchi bade बनकर तैयार है। मैंने इनको इमली की चटनी के साथ सर्व किया। आप कब बना रहे हैं कमेंट करके बताएं। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, वरना मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास नहीं पहुंचेगी। Thank you for watching. मिलते हैं इसी तरीके की नई नई रेसिपीज़ के साथ।